हेलो फ्रेंड्स, eShakuntalam के लर्निंग प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। I hope you all are doing great. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं national medical commission यानी कि राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के बारे में, जो कि medical council of india की जगह लेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा अभिसूचना के अनुसार देश में चिकित्सा शिक्षा और व्यवसाय के शीर्ष नियामक यानी कि रेगुलेटर के तौर पे राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग national medical commission अस्तित्व में आ गया है। इस प्रकार देश में चिकित्सा शिक्षा मेडिकल एजुकेशन का जो विनियमन होता है, जो रेगुलेशन होता है, वो अब NMC यानी कि national medical commission राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के द्वारा किया जाएगा। और जो कि दशकों पुरानी जो संस्था थी हमारी एमसीआई यानी कि भारतीय चिकित्सा परिषद, उसका स्थान लेगा। इसके साथ ही साथ ये जो medical council of india थी, एक अधिनियम के तहत था, एक एक्ट के तहत था, उसको निरस्त कर दिया गया है। भारतीय चिकित्सा परिषद अधिनियम 1956 इसको निरस्त कर दिया गया है और इसके स्थान पर राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग अधिनियम 2019 को लागू कर दिया गया है। NMC यानी कि राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के तहत चार बोर्ड्स का गठन किया जाएगा, जो कि राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग को उसके दिन प्रतिदिन के कामकाज में मदद करेगी। इस बोर्ड के बारे में हम आगे समझेंगे। ये प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि दिल्ली स्थित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी कि एम्स के ENT specialist doctor Suresh Chandra Sharma तीन वर्ष के लिए आयोग के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। तो नेशनल मेडिकल काउंसिल का अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया है? डॉक्टर सुरेंद्र चंद्र शर्मा को। इनका कार्यकाल कितने वर्ष का होगा? तीन वर्ष का। अब हम थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड समझ लेते हैं कि आखिर इसको रिप्लेस करने की ज़रूरत ही क्यों महसूस हुई, क्यों इसको रिप्लेस किया गया। तो देखिए, mainly because of four reasons. जब medical council of india था तो उसका जो मोटो था या ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करना, पहली चीज़। दूसरी इक्विटी, यानी कि वो एजुकेशन सबके बस में हो, मतलब एक समानता हो, जो भी चाहे उस एजुकेशन को प्राप्त कर सके। तो ना तो क्वालिटी प्रोवाइड हो पा रही थी ना ही इक्विटी। क्वालिटी कैसे नहीं प्रोवाइड हो रहा पा रही थी, क्योंकि आपको पता है कि इंडिया में जो health सेक्टर है वो बहुत ही ज़्यादा प्राइवेटाइज है, और जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस होते हैं और जो गवर्नमेंटल मेडिकल कॉलेजेस होते हैं उसमें बहुत का फ़र्क होता है। आप अगर किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से पास आउट हैं, किसी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन से पास आउट है, तो आप ये महसूस करेंगे कि जो भी गवर्नमेंट जो मेडिकल कॉलेज होते हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाते हैं। वहाँ की जो फैकल्टीज़ होती है, वहाँ जिस तरह से रिसर्च पे ध्यान दिया जाता है, प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस इतना नहीं करते। तो एक तो क्वालिटी एक जैसी नहीं होती, यूनिफॉर्मिटी क्वालिटी में नहीं थी। सेकेंड थिंग जो इसका ऑब्जेक्टिव था वो था इक्विटी, यानी कि सबके बस में हो मेडिकल की पढ़ाई। पर आपको भी पता है कि जो भी सरकारी कॉलेजेस होते हैं उसमें सीट बहुत कम होती है, जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है उसमें सीट है पर वो बहुत महंगी है, तो कोई भी मिडिल क्लास या फिर कोई भी गरीब इंसान तो अफोर्ड ही नहीं कर सकता मेडिकल एजुकेशन।
तो इक्विटी नहीं थी। ये दो ऑब्जेक्टिव तो पूरे नहीं हो रहे थे। उसके साथ प्रॉब्लम क्या थी कि रूरल अर्बन डिवाइड, यानी कि आपको अभी भी पता है कि डॉक्टर्स जो हैं वो ग्रामीण इलाकों में पोस्टिंग नहीं चाहते, वो चाहते हैं वो हमेशा शहर वाले इलाकों में रहे। तो ये जो डिवाइड था वो और भी ज़्यादा बढ़ रहा था। एंड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ थी जिस वजह से रिपीलमेंट आया है वो है करप्शन के charges. Medical council of India highly corrupt body था, इसके जो हेड थे उन पे सीबीआई के चार्जेस लगे हुए थे, इन्वेस्टिगेशन भी हुआ था। तो कहा गया कि एक ऐसी बॉडी जो इतना ज़्यादा करप्ट हो चुकी है, इतना ज़्यादा बेकार हो चुकी है, इसमें रिफॉर्म नहीं किया जा सकता, इसको रिप्लेस करना ज़रूरी है। ये नीति आयोग ने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि रिफॉर्म की अब जगह बची नहीं है, we need to replace it. तो इसीलिए मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया को रिप्लेस किया गया है बाय national medical commission. ठीक है, इसके लिए क्या किया गया था कि दो हज़ार अठारह में ही भ्रष्टाचार के आरोपों की वजह से एमसीआई को भंग कर दिया गया था और इसे बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के साथ बदल दिया गया था, जिसकी अध्यक्षता नीति आयोग के एक सदस्य के द्वारा की गई थी। और 2019 में लोकसभा में राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग विधेयक यानी कि एक्ट 2019 तभी पास हो गया था और अभी जो है ये अस्तित्व में आया है 25 सितंबर 2020 को। तो ये हमने पृष्ठभूमि समझ ली, अब इसका महत्व हम समझते हैं। तो अगर हम एक्सपर्ट्स की बात करें तो ये एक बहुत ही हिस्टोरिक रिफॉर्म है, एक सुधार है, जिसके चलते भारतीय चिकित्सा शिक्षा के क्षेत्र में पारदर्शिता यानी कि ट्रांसपेरेंसी, गुणवत्तापूर्ण एवं उत्तरदायी अकाउंटेबल व्यवस्था बनाने में मदद मिलेगी। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इससे नियामक नियंत्रण का चयन जो है वो योग्यता यानी कि रेगुलेटर्स जो हैं उसका जो चयन है, उनका जो सिलेक्शन है वो योग्यता के आधार पर किया जाएगा। और साथ ही साथ कुछ और चीज़ें हैं जो ये लाएगी। पहली चीज़ तो मैंने आपसे पहले कही करप्शन, इसमें ख्याल रखा गया है कि मेंबर्स जो हैं वो योग्यता के हिसाब से आएँ, टाइम टू टाइम जो है वो इंस्पेक्शन हो, रेगुलेशन हो। सेकेंड थिंग इज़ कि रूरल अर्बन डिवाइड जो health केयर में है उसको ख़त्म करने का प्रयास किया जाएगा। इसके तहत इसमें कहा गया है कि जो रूरल एरियाज़ हैं, जो कम्युनिटी health प्रोवाइडर्स हैं, उनको अथॉरिटी दी जाएगी कि जो मेडिकल प्रोफेशनल की जो कमी है रूरल एरियाज़ में उसको वो पूरा करें, मतलब लिमिटेड लाइसेंसिंग उनको दी जाएगी प्रैक्टिसिंग की। जो थर्ड थिंग मैंने आपको इक्विटी की बात की कि मेडिकल एजुकेशन सबके बस की नहीं होती, काफ़ी महंगी है, तो इसमें प्रावधान ये है इस एक्ट में कि जितने भी प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस है उसका जो 50% ऑफ द सीट्स है उसका जो फ़ी है ये NMC के द्वारा डिसाइड किया जाएगा, ताकि अगर कोई मिडिल क्लास या कोई गरीब तबके से भी आता है तो वो अगर चाहे तो उसको अफोर्ड कर सके। तो जो 50% ऑफ द सीट्स होंगे इन प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस उसका जो फ़ी है वो NMC के तहत उसको डिसाइड किया जाएगा। तो एक तरह से अपॉर्चुनिटी को आप बढ़ा रहे हैं। जो थर्ड थिंग है वो है यूनिफॉर्मिटी, मतलब कि समानता। समानता कैसे?
अब जो है जब आप एमबीबीएस क्लियर कर लेते हैं तो प्रैक्टिस करने के लिए आपको एक फाइनल ईयर का एग्ज़ाम देना होता है। तो वो फाइनल ईयर का एग्ज़ाम जो है अब कॉमन कर दिया गया है, इसको कहते हैं next, N E X T next, यानी कि नेशनल एग्जिट टेस्ट। कोई अगर स्टूडेंट कोई बाहर से भी मेडिकल की पढ़ाई करके आया है, अगर उसको इंडिया में प्रैक्टिस करना है तो उसको ये एग्ज़ाम पास करना होगा। अगर कोई इंडिया में भी मेडिकल की पढ़ाई किया है तो उसको ये एग्ज़ाम पास करना होगा। तो एक तरह से ये इस चीज़ का ख्याल रखा गया है कि क्वालिटी यानी कि जो गुणवत्ता है और जो यूनिफॉर्मिटी है वो एक लाई जाए। एंड जो आपको अगर एडमिशन लेना है किसी मेडिकल कॉलेज में तो उसके लिए एक कॉमन एग्ज़ाम है जिसका नाम है नीट, यानी कि national eligibility cum entrance test. तो ये भी जो है आपको एक मतलब यूनिफॉर्मिटी लाएगी। पहले आपको पता था ना कि मेडिकल कॉलेज जैसे कि बिहार का ही था तो बिहार के अलग एग्ज़ाम होता था, एक एम्स का अलग एग्ज़ाम होता था, तो अलग अलग एग्ज़ाम्स होते थे। तो अब सारे एग्ज़ाम को मर्ज करके नीट बनाया गया है। उसी तरह एमबीबीएस डिग्री के बाद अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो जो फाइनल ईयर का एग्ज़ाम होता है नेक्स्ट बनाया गया है, चाहे वो इंडियन स्टूडेंट हो या जो बाहर से पढ़ के आते हैं मेडिकल, अगर उनको इंडिया में प्रैक्टिस करनी है तो वो। तो एक तरह से इसे इंश्योर किया गया है कि quality, equity, uniformity, transparency and accountability, ये सारी चीज़ें जो है वो इंश्योर की जाए, जो मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के तहत नहीं हो रहा था। अब हम इसके स्ट्रक्चर के बारे में बात कर लेते हैं। उद्देश्य तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि इसका उद्देश्य है ट्रांसपेरेंसी लाना, जो भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं उन सबको समाप्त करना, एक रिफॉर्म करना। संरचना की अगर बात करें तो ऑलमोस्ट पहले की तरह है, इसके कुल तैंतीस सदस्य होंगे, जिसकी नियुक्ति एक विशेष समिति की सिफारियों के सिफारिश पर केंद्र सरकार के द्वारा की जाएगी। दिस इज़ द थिंग कि यहाँ पे जो रेगुलेटर्स हैं उनकी जो नियुक्ति है वो केंद्र सरकार के द्वारा की जाएगी। पहले जो होता था वो बोर्ड के द्वारा सेलेक्ट होते थे, तो अब क्वालिटी देखी जाएगी whether they deserve the post और नॉट। और इस इन सदस्यों में एक सदस्य अध्यक्ष होगा, उसके अलावा दस पदेन सदस्य होंगे और बाईस जो है वो अंशकालीन सदस्य शामिल होंगे इसमें। और ये जो अंशकालीन सदस्य होंगे उसके तौर पे प्रबंधन यानी कि मैनेजमेंट, कानून, लॉ, चिकित्सा नैतिकता, एथिक्स आदि क्षेत्रों, राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा नामांकित जो एक्सपर्ट्स हैं उनको शामिल किया जाएगा। अगर कार्य की बात करें तो मैंने आपको पहले कहा इनका कार्य होगा मेडिकल एजुकेशन जो इंडिया में है उसको रेगुलेट करना, एक नियामक व्यवस्था को सुव्यवस्थित करना, संस्थाओं का मूल्यांकन करना, उनकी रैंकिंग करना अलग अलग मेडिकल कॉलेजेस की, और जो रिसर्च है, जो शोध है उस पर अधिक से अधिक ध्यान देना। इसके साथ ही साथ एक एग्ज़ाम राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एमबीबीएस के उपरांत होने वाली फाइनल ईयर परीक्षा यानी कि नेक्स्ट के तौर तरीकों पर एवं जो निजी चिकित्सालय हैं उनके शुल्क ढांचे का नियमन रेगुलेशन करेंगी। जो मैंने आपको कहा ना fifty percent of the seats जो हैं उसका जो फ़ी है इन प्राइवेट कॉलेज ये इसको रेगुलेट करेंगी, नेक्स्ट एग्जाम लेंगी और नीट तो अभी लिया ही जा रहा है।
जो चार बोर्ड्स के बारे में हमने in the beginning of the video बात की थी वो इस तरह से हैं। और सबसे पहला बोर्ड है under graduate medical entrance board. इसके तहत जो चिकित्सा की जो योग्यता है, पाठ्यक्रम है, चिकित्सा शिक्षा के लिए जो दिशा निर्देश है, ये सारा दिया जाएगा। दूसरा बोर्ड है post graduate medical entrance board. इसमें भी सेम चीज़ है, जो आपका सिलेबस है, जो क्वालिटी है, इन सब चीज़ों को लेके गाइडलाइंस दी जाएगी। थर्ड जो इंपॉर्टेंट है वो है medical assessment and rating board. यहाँ पे जो वेरियस मेडिकल कॉलेजेस हैं उसको देखा जाएगा कि क्या वो under graduate medical entrance board या फिर इसके द्वारा जो भी गाइडलाइंस है उसको फॉलो कर रहे हैं या नहीं, उसके आधार पे जो है इनकी रैंकिंग जो है वो दी जाएगी। एंड फोर्थ बोर्ड है board of medical registration ethics और मेडिकल रजिस्ट्रेशन बोर्ड। इसमें देखा जाएगा कि जो डॉक्टर्स हैं उनको रेगुलेट किया जाएगा, एक राष्ट्रीय रजिस्टर बनाया जाएगा पेशेवर डॉक्टर का। वो आपको भी पता है कि किस तरह से आजकल फ्रॉड वाले डॉक्टर्स आ गए हैं, डिग्री नहीं होती फिर भी वो प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। तो इस जो जो करप्शन है इन सब चीज़ों में, जो धांधली होती है, इन सब चीज़ को ये विनियमन का कार्य करेगी। आगे की राह क्या होनी चाहिए? तो आगे की राह तो यही है कि भारत जो है वो लंबे समय से कुशल चिकित्सकों यानी कि जो स्किल्ड डॉक्टर्स है उसकी कमी से जूझ रहा है। डॉक्टर पेशेंट रेशियो हमारे देश में बहुत ही कम है, एक हज़ार में सिर्फ सात डॉक्टर्स हैं। और भारत में कुछ ऐसे ही चिकित्सा संस्थान हैं जो उच्च कोटि के चिकित्सकों का निर्माण करते हैं, mainly AIIMS, I M I I C Bengaluru इत्यादि। तो नेशनल मेडिकल काउंसिल की स्थापना देश के चिकित्सा क्षेत्र यानी कि मेडिकल एजुकेशन व्यवसाय क्षेत्र में बुनियादी ढांचे के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकती है। साथ ही ये देश में उच्च कोटि के चिकित्सा संस्थानों के निर्माण में भी सहायक होगा। तो this was end of this friend videos, this was end of this video friends. I hope you find this video informative. Video कैसा लगा कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you friends, happy learning.